बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी में चौथे टेस्ट मैच का चौथा दिन पूरी तरह टीम इंडिया और स्टार बल्लेबाज विराट कोहली के नाम रहा। अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में विराट ने 1205 दिन, 23 मैच और 41 पारियों के बाद इस फॉर्मेट में शतक जमाया। विराट की एक सौ छियासी रनों की मैराथन पारी के दम पर भारत ने अपनी पहली पारी में पाँच सौ इकहत्तर बटा नौ का स्कोर बनाया। विराट भारतीय पारी में आउट होने वाले आखिरी बल्लेबाज रहे। चोटिल श्रेयस अय्यर बल्लेबाजी के लिए नहीं आए। चौथे दिन का खेल खत्म होने तक ऑस्ट्रेलिया ने पहली पारी में बगैर नुकसान के तीन रन बनाए। ओपनर ट्रेविस हेड थ्री तारांकन के साथ नाइट वॉचमैन मैथ्यू कुहनेमन जीरो तारांकन नाबाद पवेलियन लौटे। टीम अब भी अठासी रनों से पिछड़ रही है। टीम इंडिया ने पहली पारी के आधार पर ऑस्ट्रेलिया पर इक्यानवे रन की बढ़त बनाई। कोहली ने 23 नवंबर 2019 को आखिरी बार बांग्लादेश के खिलाफ 27वां टेस्ट शतक जमाया था। यह उनका 28वां टेस्ट शतक है। अब कोहली के नाम 75 इंटरनेशनल शतक हो गए हैं। उन्होंने टेस्ट में 28, वनडे में 46 और टी बीस इंटरनेशनल में एक शतक जमाया है। उमेश यादव बिना एक भी गेंद खेले रन आउट हो गए। वे विराट कोहली की कॉल पर दो रन के लिए भागे थे, लेकिन आउटफील्ड से डायरेक्ट थ्रो के कारण उन्हें विकेट गंवाना पड़ा। रविचंद्रन अश्विन सात रन बनाकर नाथन लान की गेंद पर आउट हुए। अक्षर पटेल उन्यासी रन बनाकर मिचेल स्टॉक की गेंद पर बोल्ड हुए। उन्होंने अपनी पारी में चार छक्के लगाए और विराट के साथ मिलकर छठे विकेट के लिए एक सौ बासठ रन की साझेदारी भी की। पांचवां विकेट श्रीकर भरत के रूप में गिरा। वे चौवालीस रन बनाकर आउट हुए। उन्हें नाथन लान ने पीटर हैंड्सकॉम्ब के हाथों कैच कराया। भरत ने कोहली के साथ चौरासी रन की साझेदारी की। इससे पहले रविंद्र जडेजा तेईस रन बनाकर आउट हुए। जडेजा ने कोहली के साथ 170 बॉल पर चौंसठ रन की साझेदारी की। नरेंद्र मोदी स्टेडियम में रविवार को भारत ने दो सौ नवासी बटा तीन से पारी को आगे बढ़ाया। इससे पहले ऑस्ट्रेलिया ने पहली पारी में 480 रन बनाए। श्रेयस अय्यर की पीठ के निचले हिस्से में दर्द है। उन्हें स्कैन के लिए भेजा गया है। इस कारण भरत को अय्यर की जगह भेजा गया है। वो भारत की पहली पारी में बैटिंग करने के लिए नहीं आए। ऐसे गिरे टीम इंडिया के विकेट पहला। 21वें ओवर की आखिरी बॉल पर Rohit Sharma short extra cover पर खड़े लाबुशन को कैच दे बैठे। कुहनेमन को पहला विकेट मिला। दूसरा, टॉड मफी ने चेतेश्वर पुजारा को एलबीडब्ल्यू कर दिया। तीसरा, शुभमन गिल को नाथन लान ने एलबीडब्ल्यू कर दिया। चौथा, जडेजा टॉड मफी की बॉल पर शॉर्ट लॉन्ग ऑन पर खड़े उस्मान ख्वाजा को आसान कैच दे बैठे। पांचवां, लान की बो पर श्रीकर भरत के बल्ले के अंदरूनी किनारे पर गेंद लगी और हैंड्सकम ने कैच पकड़ा। छठा, अक्षर पटेल मिचेल स्टॉक की गेंद पर बोल्ड हुए। सातवां, रविचंद्रन अश्विन को नाथ लान ने बाउंड्री पर कैच कराया। आठवां, उमेश यादव रन आउट हुए। नौवां, टॉड मफी की गेंद पर बड़ा शॉट खेलने की कोशिश में विराट ने मानस लाबुशन को कैच थमाया।